Hello students and welcome back to our channel Siraj shaikh degree study. आज budgeting का लेक्चर नंबर 5 है जिसे हम कवर करेंगे नए पॉइंट्स ऑफ budgeting. तो स्टार्ट करेंगे आज का क्लास। स्टार्ट करें। Okay, text book page number जो मैं रेफर कर रहा हूँ उसमें है page number, text book page number 63, sum number 42, TYBAF की टेक्स्ट बुक है। क्वेश्चन आपके सामने स्टार्ट करता हूँ। क्वेश्चन देखो, ये MCom के एग्जाम में आ चुका है 1996 में, ठीक है। क्वेश्चन है following the information extracted from various functional budget prepared for a concern whose financial year start on 1 April. अप्रैल में भाई साहब का साल चालू हो रहा है। आप देख सकते हो आपको सितंबर तक का इंफॉर्मेशन दिया है, जैन से सितंबर तक का इंफॉर्मेशन। फिर दिया है plant was purchase for 30,000, the price is to be paid in 6 equal instalment, the first instalment to start in the month of June. फिर a provision of 2500 per month has to be made for machinery purchase in the previous period. भाई अपने को 2500 रुपए का कुछ प्रोविजन विजन करने की बात कर रहा है, ठीक है। Commission of 10% is required to be paid on the sales in the month following the actual sales. 10% commission pay करना है to be paid on the sales in the month following the actual sales. मतलब जब आपका एक्चुअल सेल्स होएगा उसका 10% कमीशन आप अगले महीने में पे करने वाले हो, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद cash sales amounted to 2000 per month on which no commission is payable. उसने क्लियर स्पेसिफाई कर दिया है कि जो कमीशन है वो कैश सेल्स पे नहीं, क्रेडिट सेल्स पे देना है। कितना परसेंट? 10%। ओके, ठीक है। Interest on investment amount, sorry, dividend to the share holder amounting to 50,000 is to be paid in the month of July. Interest on investment amounting to 40,000 is to be received on 1st August. Income tax to be paid 40,000. Balance on call on ordinary shares to be received on 1st April, what that is 20,000. Prepare monthly cash budget for 6 months, April to September, assuming a suitable figure for loan and overdraft wherever required. आज के सम का important point यही है, uh, assuming suitable figure of loan and overdraft whenever required. आज का सम का मेन पॉइंट यही है, ठीक है। आगे दिया period of credit allowed to the debtors. Debtors यानी कि कौन हुए? सेलर, सेल्स, सेल्स से एडजस्टमेंट है। Period of credit allowed to the debtors and allowed by the creditors are 3 months and 2 months. Debtors को कितने महीने का उधार है? 3 मंथ्स का। और क्रेडिटर्स को कितने मंथ्स का उधार है? 2 मंथ्स का। And the payment of wages, overheads, expenses are to be made 1 month in arrear. Payment of wages है, ओवरहेड्स है, ओवरहेड्स में कितने महीने का उधार है? एक एक महीने का अरियर है। Estimated opening balance of cash कितना दिया है? 50,000।
सब एडजस्टमेंट दिए हुए और कुछ ही दिया हुआ है। चलिए फिर अपन अपना प्रॉब्लम स्टार्ट करेंगे। सबसे पहला ओपनिंग बैलेंस लिख लेता हूं मैं। ओपनिंग बैलेंस कैश का कौन से कौन से मंथ का बनाना है? अप्रैल से, यहाँ पे अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त एंड सितंबर। ठीक है, हमने छह महीने का budget बना दिया है। डिटेल्स अगर वर्किंग की बात करेंगे तो अपने को जैन से डिटेल दिया गया है, Jan, Feb, March, April, May, June, July, August and September तक का डिटेल है। तो ये वर्किंग भी अपने को काम आएगी। चलिए अब स्टार्ट करते हैं सम की तरफ जाके, देखते हैं क्वेश्चन में क्या दिया। सबसे पहला अप्रैल का ओपनिंग बैलेंस दिया है, कितना दिया है? पचास हजार। तो भाई ओपनिंग बैलेंस हमने ऑलरेडी लिख के रखा है, अप्रैल के मंथ पे हमने लिख दिया पचास हजार। डन यहाँ पे, ठीक है। जन की उसके बाद क्या दिया इन्फॉर्मेशन देखो जरा। उसके बाद अपने को सेल्स, ये अपना इनकम है, मटेरियल एक्सपेंस है, वेजेस एक्सपेंस है, बाकी ये सभी एक्सपेंसेस ही है। तो इनकम में खाली एक सेल्स है, बट अपन पैराग्राफ वाइज जाएंगे और बाद में इससे रिलेटेड एडजस्टमेंट सॉल्व करते हैं। सबसे पहला plant to be purchase for thirty thousand, तीस हजार का प्लांट खरीदना है। The price is to paid in six equal instalment, instalment में अपने को पैसा भी देने का है। The first instalment start from June. अभी तीस हजार का प्लांट खरीदोगे, थर्टी थाउजेंड का, छह इंस्टॉलमेंट में भरोगे, मतलब पांच पांच हजार रहेगा ईएमआई, या पे करोगे ना
हाँ।
कौन से मंथ से?
जून।
जून के महीने में, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, चार ही महीना इस साल आएगा। बात समझ में आया? आगे दिया, चलो ठीक है। तो आप पेमेंट के अंदर चले जाता हूँ और लिख लेता हूँ। पेमेंट में आता हूँ, purchase of machinery, purchase of machine कौन से महीने में परचेज किया हमने? जून से ना, जून से बोला ना उसने। भाई तीस हजार का मशीन है, तो फर्स्ट इंस्टॉलमेंट अपने को कभी पे करना है, जून से पे करना है, तो जून से पेमेंट करेंगे तो पेमेंट में चले जाएंगे। From the month of June लिख लूंगा, पहला जाएगा पांच हजार, फिर वापस five thousand, five thousand, five thousand. ये फाइव थाउजेंड कैसे आया समझा ना? तीस हजार का प्लांट परचेज करना था और तीस हजार का प्लांट परचेज करने के लिए आपने प्रोविजन कर, देखो आगे और चीज दिया है, प्रोविजन करके रखा है। A provision of 2.5 per month has to be made for machine purchased in the previous period. मतलब जब तक मशीन नहीं खरीदा था तब तक आप पच्चीस सौ पच्चीस सौ जमा कर रहे थे। मतलब आप क्या कर रहे थे, ये पैसा जमा करके रख रहे थे। क्यों? मशीन खरीदने के लिए जमा कर रहे थे। तो पैसा आ रहा था कि जा रहा था?
आ रहा था।
आ रहा था कि जा रहा था?
आ रहा था।
आ रहा था किधर? कैश में।
अब हाँ।
समझा मैंने क्या कहा? मेरे को एक मशीन खरीदने का है, वो खरीदने के लिए मैं क्या कर रहा था, मुझे जो भी पैसा आ रहा था उसमें तो पच्चीस सौ बाजू में निकाल के रख रहा था, पच्चीस सौ आया बाजू में निकाल के रखा, पच्चीस सौ आया बाजू में निकाल के रखा। अब पैसा निकाल के रखा और उसके बाद पैसा पे किया, मतलब जब तक मशीन नहीं खरीदा था तब तक वो पैसा अपने पास था, और जैसे मशीन खरीदा पैसा चला गया, मतलब अपने पास इनकम हुआ कौन से मंथ से, जब तक मशीन आई, मतलब अप्रैल और मई में पच्चीस सौ पच्चीस सौ जमा हुआ, उसके पहले भी किया था बट अपने लिए कैलकुलेशन में अप्रैल और मई आ जाएगा। समझ में आया क्या? क्या लिखोगे? रिजर्व फॉर मशीन्स।
इसमें बहुत दिमाग चलाना पड़ेगा।
हाँ जी, कितना? Two thousand five hundred, two thousand five hundred. Machine तो खरीद लिया ना जून से, तो जून से अपने को इंस्टॉलमेंट भरने का, तो प्रोविजन करेंगे क्या अपन? नहीं करेंगे। बात समझाइए। चलिए ठीक है, आगे बढ़ेंगे। उसके बाद क्या है जी? उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद commission ten percent is to be required to be paid on sales in the month following the actual sales. अभी यहाँ पे थोड़ा सा एक ट्विस्ट है, टेक्स्ट बुक रेफर करोगे तो सेल्स पे कैलकुलेट कर लेंगे, बट उसके बाद का लाइन जब मैं पढ़ रहा हूँ तो मेरे दिमाग की बत्ती ये जली है कि कमीशन तो टोटल सेल्स पे ही जाता है, बट उसने बोला है cash sales would amount to two thousand per month on which no commission is payable, ऐसा स्पेसिफाई किया उसने। तो कैश सेल्स पे कमीशन नहीं आएगा बट क्रेडिट सेल्स पे आएगा। इसका मतलब तो यही होता है कि तुमने जो भी सेल्स किया इसमें दो टाइप के सेल्स है, कैश सेल्स, क्रेडिट सेल्स। जो कैश सेल्स है उस पर कमीशन नहीं, बट जो क्रेडिट सेल्स है उस पर कमीशन आएगा। कितना परसेंट? टेन परसेंट। ठीक है, तो पहले तो मैं सेल्स का अमाउंट लिख लेता हूँ, वर्किंग में काम आ जाएगा।
सबका फिर इंडिविजुअल निकालना पड़ेगा ना।
यस यस यस, सेल्स जैन के मन से बोलते जाओ।
Thirty, thirty five,
Thirty thousand, thirty five thousand, thirty thousand, twenty five thousand, April में थे ना ये आप, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, फिर twenty two five hundred,
thirty, twenty five, twenty two five hundred, thirty two five hundred, thirty five, thirty seven five hundred,
thirty two five hundred, thirty five thousand, thirty seven five hundred, forty thousand.
चालीस,
ये मैंने हर महीने का सेल्स लिख दिया। अब इसी का कमीशन कैलकुलेट करेंगे टेन टेन परसेंट, तो पच्चीस सौ, टू टू फाइव जीरो नॉर्मल आना चाहिए था, बट इधर उसने बोला है कि जो भी सेल्स है इसके अंदर दो टाइप के सेल्स है, एक है कैश और एक है क्रेडिट। कैश सेल्स हर महीना कितना हुआ है? दो हजार। हर मंथ कितना हुआ है? दो हजार। तो अगर कैश सेल्स दो दो हजार हुआ है तो क्रेडिट सेल्स कितना होगा जो बच गया वो? अरे बराबर, चलिए ये दो दो हजार हमने लिख दिया। अब क्रेडिट बताओ कितना, तो थर्टी में से टू चला गया, बचा कितना तुम्हारा क्रेडिट सेल्स?
Twenty eight, twenty eight,
कितना? ट्वेंटी एट थाउजेंड, इधर thirty three thousand, twenty eight thousand, twenty three thousand,
thirty three, twenty eight, twenty three,
ट्वेंटी फाइव hundred, यहाँ पे thirty two, sorry thirty five hundred,
Twenty five hundred. Thirty. Thirty.
thirty three thousand, thirty five five hundred और थर्टी एट थाउजेंड। डन यहाँ तक। अब हम कैलकुलेट करेंगे कमीशन। क्या कैलकुलेट कर रहा हूँ? Commission. Commission at the rate ten percent credit sales का होगा और वो हम वही महीने में भरने वाले। ऐसा नहीं बोला कि कमीशन अगले महीने में भरेंगे, ऐसा कोई बोला कि commission of ten percent required to paid on the sales in the month following the actual sales, बोल दिया फॉलोइंग बोला है। फॉलोइंग का मतलब अगले महीने, मतलब अगर मैंने जैन में सेल्स किया है तो जैन का कमीशन अगले महीने में जाएगा, फेब का अगले महीने में, एंड सो ऑन होगा। क्लियर? तो अब जरा देखते हैं कमीशन कैलकुलेट करके, इसका कमीशन टेन परसेंट जैन में आएगा कि नहीं? फेब में आएगा, क्रेडिट का ना। इसका टेन परसेंट तीन हजार तीन सौ, दो हजार आठ सौ, दो हजार तीन सौ, two zero five zero, three zero five zero, three three zero zero, three five five zero and so on. मुझे कैलकुलेशन अप्रैल से लेना है, समझ में आया? अट्ठाईस सौ, तेईस सौ, दो हज़ार पचास, तीन हज़ार पचास, तीन हज़ार तीन सौ और तीन हज़ार पाँच सौ पचास। समझा? अमाउंट लिख लिया कि आप लोग ने? चाहिए तो अमाउंट लिख लो तो फिर क्या बोलना Easy हो जाएगा। दो हज़ार आठ सौ, दो हज़ार तीन सौ, दो हज़ार पचास, तीन हज़ार पचास, तीन हज़ार तीन सौ, थ्री फाइव फाइव जीरो। अच्छा लिखा ही नहीं है, इधर ही है, अट्ठाईस सौ, तेईस सौ, दो हज़ार पचास, तीन पचास, three thousand three hundred, three five five zero. हमें रुकता हो क्या है उसके अंदर, लाइफ में सबर अली है। लखी ली दो। ओके चलो आ भी जाओ यहाँ। कमीशन मेरा क्या है? एक्सपेंस है कमीशन। चलिए अप्रैल में कितना? दो हज़ार आठ सौ, फिर दो हज़ार तीन सौ,
आठ सौ। दो हजार तीन सौ। दो हजार पचास।
दो हज़ार पचास, तीन हज़ार पचास, तीन हज़ार तीन सौ,
तीन हजार पचास। तीन हजार तीन सौ। तीन हजार पाँच सौ पचास।
बराबर है। कमीशन समझ में आया? बट टेक्स्ट बुक रेफर करोगे मे बी अमाउंट डिफर कर सकता है कि उन्होंने कैलकुलेट किया है टोटल सेल्स पे। आपको मेरे को मालूम नहीं, मेरे, मैंने देखा नहीं, बट मेरे को जहां तक एक अंदाजा है मैं इसके लिए बोल रहा हूँ, उन लोग ने टोटल तीस हजार का टेन परसेंट एंड सो ऑन हो सकता है। क्या किया है मेरे को मालूम नहीं टेक्स्ट बुक में, आपके पास आप देख लेना, ठीक है। इधर स्पेसिफाई था तो मैंने उसी हिसाब से वर्किंग सॉल्व किया है। ओके, अब बढ़ते आगे।
Cash sales would be 2000 हो गया। Dividend to the share holder amounting to 50,000 is to be paid word use किया है, मतलब पे करना है, पे करना है मतलब पेमेंट होगा कौन से महीने में, जुलाई में। यहाँ पे जुलाई में जाऊंगा और पेमेंट में लिखूंगा क्या जी, डिविडेंड पेड। जुलाई के महीने में कितना पे किया भाई, जुलाई के महीने में 50,000, 50,000 ना।
डिविडेंड ना फिफ्टी थाउजेंड।
अरे बात समझ में आया? चलिए भाई डिविडेंड पेड हो गया। आगे interest on investment amounting to rupees 40,000 is to be received in August. Receive मतलब मिलेगा, इनकम होगा तो पैसा आएगा। इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट कौन से महीने में मिलेगा, अगस्त।
अगस्त।
कितना मिलेगा अगस्त में, 40,000। ठीक है, नेक्स्ट उसके बाद क्या है, आगे दिया है income tax paid in the August. भाई खर्चा हुआ, पेमेंट इनकम टैक्स अगस्त में कितना पे किया भाई, 40,000 डैश डन। अभी फरेती बगो से क्या बाकी है भाई, balance on call on ordinary shares to be received in first April. भाई कॉल का पैसा मिलने वाला है, पैसा मिलने वाला है कौन से मंथ पे मिलने वाला है भाई, कॉल मनी कितना, कौन से महीने में, अप्रैल में। बात समझा। उसके अलावा क्या है जी, उसके अलावा बैलेंस टू बी क्रिएटेड। हाँ अभी क्रेडिट, डेटर्स ने कितने महीने का क्रेडिट दिया, 3 मंथ्स का, और क्रेडिटर्स ने कितने मंथ्स का, 2 मंथ्स का। मतलब क्या है, आते हैं यहाँ पे जैन का जो सेल्स है वो 3 महीने के उधार पे हुआ है, तो जैन का पैसा कौन से मंथ में मिलेगा, फरवरी मार्च अप्रैल, फेब का मार्च एंड सो ऑन। जैन का पैसा कौन से महीने में मिलेगा, अप्रैल में, फेब का मार्च में, एंड तीन तीन महीने के गैप पे मिलेगा, फरवरी मार्च अप्रैल, जनवरी फरवरी मार्च, तो महीने का कभी 3 महीने के उधार पे तो अप्रैल में ही मिलेगा ना, समझा क्या। तो यहाँ पे जो क्रेडिट सेल्स है इसका कैश रिसीव कौन से मंथ में होने वाला है, तो ये 28,000 का पेमेंट मुझे कब मिलेगा, अप्रैल में मिलेगा। इसका 33,000, अरे समझा, 28,000, 23,000,
Twenty eight, twenty three, twenty five,
20,500, 30,500।
thirty
ठीक है, चेक कर लेना एक बार। ठीक है, यहाँ तक समझ में आया क्या? अब मेरे को मालूम तो पड़ गया कैश सेल्स तो उसी मंथ में होगा प्लस क्रेडिट सेल्स का पैसा, मतलब सेल्स का कितना पैसा इस मंथ में रिसीव हो रहा है, 2000 प्लस 28,000, 30,000। इधर 2000 प्लस 33,000। समझा ना क्या बोला मैंने? 2000 तो उस महीने में मिला ही मिला है सेल्स का, बट बाकी सेल्स का पैसा मतलब इसका 23,000 इस महीने में मिल रहा नहीं है, तो 3 महीने बाद मिलेगा, यहाँ पे आया वो, बट ये 3 महीने पहले का पैसा तो इस महीने में मिल रहा है ना।
हाँ,
तो अप्रैल में टोटल सेल्स का कितना पैसा मिलेगा, 30,000, 2028, ये एंड ये एंड सबको ऐड करेंगे। बात समझा? क्लियर? यहाँ पे आएगा 30,000, यहाँ पे 35 लिख के ले लो, 30,000, 35,000, 30,000, 25, 22,500 एंड 32,500। वापस से अप्रैल में 30, मई में 35, इसमें 20, इसमें 25,000, 22,500, 32,500। લખી લીધું? चलो आगे जाओ। सेल्स, सेल्स अप्रैल के महीने में 30,000, अप्रैल के मंथ में 30,000, और फिर मई में 35, जून में 20, 20
five, ट्वेंटी, पच्चीस, ट्वेंटी थाउजेंड,
ना, नहीं नहीं नहीं,
आपने लिखा है टू थाउजेंड।
अप्रैल में मई 30,000 है ना,
थर्टी थाउजेंड,
30,000 है तीसरे महीने में।
वही उन्होंने ट्वेंटी, वो दो का तीन ऐसे कर दो ना।
अच्छा मैंने तो 20 बोला था, ठीक है ना, वही कर रहा हूँ, देख 30,
पच्चीस,
25, फिर बाईस पाँच सौ, 32,500।
बाईस पाँच सौ, thirty two five.
Arun clear है, समझ रहा है ना? हाँ, नेक्स्ट बढ़ेंगे आगे। उसके बाद क्या है, क्रेडिट को 2 महीना बोला है, मतलब ये किससे रिलेटेड है, परचेज से रिलेटेड, मतलब मटेरियल से रिलेटेड है। तो पहले मैं मटेरियल का अमाउंट लिख लेता हूँ, आपके पास क्वेश्चन है, मेरे को खाली अमाउंट बोलते जाना। Material, Yes, material कितना है बोलिए जैन में
Creditors means material.
पाँच सौ, पंद्रह हजार, पंद्रह हजार, बारह पाँच सौ,
बारह पाँच सौ, पंद्रह हजार, पंद्रह हजार, बारह हजार पाँच सौ, नौ हजार, पंद्रह हजार, पंद्रह हजार, बीस हजार और पंद्रह हजार।
नौ हजार, पंद्रह हजार, पंद्रह हजार, बीस, पंद्रह,
क्रेडिटर्स जिनसे आप खरीदते हो सामान, आपके सप्लायर यानी कि मटेरियल सप्लायर, दो महीने का होता है, तो जैन फेब का पैसा कब मिलेगा? मार्च में मिलेगा। यहाँ पे cash received, sorry cash paid, receive तो नहीं होगा, पे करोगे यहाँ पे मटेरियल खरीदा है ना, तो भाई इधर पे करोगे, कितना पे करोगे? मार्च में पे करोगे बारह हजार पाँच सौ, पंद्रह हजार अप्रैल में भरोगे,
पंद्रह,
फिर वापस पंद्रह हजार, फिर बारह हजार पाँच सौ, नौ हजार,
बारह पाँच सौ, पंद्रह,
फिर पंद्रह हजार,
पंद्रह,
पंद्रह हजार, दैट्स इट। इसके आगे आएगा क्या? नहीं, मुझे कौन से मंथ से चाहिए? अप्रैल से, तो ये मेरा अमाउंट है पंद्रह हजार, पंद्रह हजार, बारह पाँच सौ, नौ हजार, पंद्रह हजार, पंद्रह हजार। तो खाली लास्ट दो में बारह हजार और नौ हजार याद रखो, बाकी सब तो पंद्रह हजार ही है। चलिए तो यहाँ पे मैं आ जाता हूँ, payment to creditors, payment to creditors April के मंथ में पंद्रह हजार, फिर पंद्रह हजार,
बारह पाँच सौ, नौ हजार, पंद्रह, पंद्रह,
बारह हजार पाँच सौ, नौ हजार, पंद्रह हजार, पंद्रह हजार। समझ में आया ये? Any doubt? चलिए वेरी गुड, बढ़ते आगे। उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद क्या एडजस्टमेंट है? क्रेडिटर्स का हो गया, कैश बैलेंस हो गया। उसने बोला है छह महीने का budget बनाओ अप्रैल से, assuming suitable balance of loan और ओवरड्राफ्ट व्हेनेवर रिक्वायर। अगर लोन की जरूरत या ओवरड्राफ्ट की जरूरत पड़ेगी तो अपने को लेना पड़ेगा, और कोई एडजस्टमेंट तो है नहीं। तो अब हम हमारा पोस्टिंग कर लेते हैं। पोस्टिंग में सबसे पहला सेल्स तो हो गया, मटेरियल हो गया, अभी क्या बच गया? वेजेस और सारे ओवरहेड्स। इन सब का पेमेंट कितना एक महीने के बाद करना है। तो अब मैं सीधा मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ, जैन का तो आएगा नहीं, फेब का आएगा नहीं, मार्च का आएगा। मार्च का पेमेंट कभी आएगा? अप्रैल में। तो आपका क्वेश्चन है, मेरे को ये अमाउंट से बोलते जाने का, पाँच हज़ार पाँच सौ, पाँच हज़ार, चार हज़ार पाँच सौ, चार हज़ार पाँच सौ, जो भी आपको दिख रहा रहेगा वहाँ पे देख के मेरे को एग्जैक्ट अमाउंट बताते जाओ, ठीक है। यहाँ पे आता हूँ मैं, लिखता हूँ payment to the wages. Arun बोलते जा, पेमेंट टू वेजेस। अप्रैल के मंथ में कौन सा वेजेस पे होगा? मार्च का। मार्च का कितना है?
पाँच हजार पाँच सौ,
फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड, फिर five thousand, four thousand five hundred, four thousand five hundred, five thousand, five thousand.
पाँच हजार, चार पाँच सौ, चार पाँच सौ, पाँच, पाँच,
Same with overheads. Overheads में सेलिंग है, बहुत सारे हैं ओवरहेड्स, तो जितने भी ओवरहेड्स हैं सबको अपने को एक एक महीना देने का है, मतलब एडमिन, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन, बराबर। मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड्स भी है क्या? हाँ, मैन्युफैक्चरिंग है, एडमिन है, सेलिंग है, डिस्ट्रीब्यूशन, चार चार ओवरहेड्स है, एक एक करके बोलते जाना। चलिए सबसे पहला मैं आता हूँ payment for पेमेंट टू मैन्युफैक्चरिंग,
चार पाँच सौ।
चलिए कितना, चार हज़ार पाँच सौ, चार हज़ार,
चार। तीन पाँच सौ।
तीन हज़ार पाँच सौ, तीन हज़ार पाँच सौ, चार हज़ार, चार हज़ार।
तीन पाँच सौ। चार चार।
अरे बात समझा।
हम्म।
फिर इसके बाद एडमिन, पेमेंट टू एडमिन, चलिए बताइए, दो हज़ार, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार, दो हज़ार।
दो। पंद्रह सौ। पंद्रह सौ। पंद्रह सौ। दो दो।
इसके बाद सेलिंग है, पेमेंट टू सेलिंग
हम्म। दो हजार।
दो हज़ार, दो हज़ार पाँच सौ, दो हज़ार, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, बराबर है।
दो पाँच सौ। दो हजार। पंद्रह सौ। पंद्रह सौ। पंद्रह सौ।
फिर सेलिंग के बाद डिस्ट्रीब्यूशन, पेमेंट टू डिस्ट्रीब्यूशन कितना, दो हज़ार, पंद्रह सौ, हज़ार, हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार।
डिस्ट्रीब्यूशन। दो हजार। पंद्रह सौ। हजार। हजार। पंद्रह सौ। दो हजार।
सारे एक्सपेंसेस डन। अभी एक एक मंथ का क्लोजिंग करेंगे क्योंकि हमने सारे एक्सपेंसेस ले लिए, सारा इनकम ले लिया, सारे एडजस्टमेंट सॉल्व हो गए। ठीक है, इस बंदे ने पैसा रिजर्व करके रखा है, मतलब बिजनेस में नहीं रखा है। उसने क्या किया, पैसा बाजू में निकाल दिया है। किस चीज के लिए, मशीन को परचेज करने के लिए। और उसने ये भी नहीं बोला कि उसने जब मशीन खरीदा तो रिजर्व बंद कर दिया है। एडजस्टमेंट दिया था आपको क्वेश्चन में। A provision of 2500 per month has to be made for machine purchase in the previous period. पिछले साल कुछ मशीन खरीदा रहेगा जिसका प्रोविजन अभी तक वो करते जा रहा है, मतलब उसने इस मशीन को खरीदने के लिए प्रोविजन किया ऐसा नहीं बोला था। उसने बोला पिछले साल हमने कोई मशीन परचेज किया था जिसके लिए अपन पच्चीस सौ, पच्चीस सौ जमा करते जा रहे हैं, तो इसका मतलब पैसा वो बिजनेस से निकालते जा रहा है। किस चीज में इन्वेस्ट करने के लिए, मशीन खरीदने में। इन शॉर्ट आप ऐसा बोल सकते हो कि भाई मैं हर साल मेरे बिजनेस से पच्चीस सौ लेता हूँ और उसको बोलते तेरे लिए मशीन जो खरीदा था उसका पैसे के लिए ही, तो मैं क्या करता हूँ पच्चीस सौ निकालता हूँ प्रोविजन में डालता हूँ, पच्चीस सौ निकालता हूँ प्रोविजन, मतलब पैसा निकाल रहा हूँ, पे कर रहा हूँ, पे कर रहा हूँ तो कहाँ जाएगा, एक्सपेंस में जाएगा, और ये स्टॉप नहीं होएगा, ये चलते रहेगा। तो जो पेमेंट हमने यहाँ पे लिखा था वो यहाँ पे आ जाएगा, प्रोविजन फॉर किस चीज के प्रोविजन, मशीनरी। कितना प्रोविजन किया, पच्चीस सौ, पच्चीस सौ। ये कब तक चलेगा, एंड तक। क्यों एंड तक चलने वाला है,
उसने बोला नहीं है।
बोला नहीं है, और बोला पिछले साल का मशीन था, कितने का था मशीन मालूम नहीं, तो प्रोविजन अपना कंटिन्यू होगा। बाकी जो मशीन परचेज तो सब बराबर है, क्लियर है। आप टोटल करके देख लो कितना टोटल आता है आपको।
वन लाख आता है।
इस साइड का टोटल
यस।
एक लाख आता है भाई, इसका टोटल है एक लाख। पेमेंट साइड का टोटल कर लो, पेमेंट साइड का टोटल करो
Thirty six three hundred.
Thirty six thousand three hundred. एक लाख में thirty six three hundred minus करो, कितना?
Sixty five
sixty five Seven hundred.
seven hundred. हाँ मेरा
हाँ ये गलत है, थर्टी सिक्स में है तो इधर
Sixty three.
बराबर सिक्सटी थ्री सेवन हंड्रेड बराबर है, sixty three seven hundred is the right answer. अब यहाँ से वो आ जाएगा इस बाजू sixty three thousand seven hundred.
Ninety eight seven.
चलिए इसका टोटल ले लेंगे
Ninety eight seven hundred.
Ninety eight thousand seven hundred. Payment करेंगे, टोटल लीजिए पेमेंट का
Three hundred fifty four three zero zero.
कितना, thirty four
Three zero.
Three zero zero, पक्का ना, चेक कर लेना आंसर, कोई इशू नहीं मेरे को। माइनस कर दो, कितना आ रहा है
Sixty four four hundred.
Sixty four
Four hundred.
Four hundred. यहाँ से हम आ जाएंगे यहाँ पे सिक्सटी फोर फोर हंड्रेड,
Ninety four four hundred.
यहाँ पे टोटल आपको आ जाएगा नाइन्टी फोर फोर हंड्रेड। चलिए इसका total
Three four five five zero.
Three four five five zero. चलिए माइनस कीजिए, नाइन्टी फोर फोर हंड्रेड में ये थर्टी फोर फाइव फिफ्टी माइनस कितना आ रहा है
Fifty nine eight fifty.
Fifty nine eight hundred fifty. इधर से हम आ जाएंगे इस बाजू fifty nine eight hundred and fifty. चलिए टोटल
Eighty four eight fifty.
यहाँ पे eighty four
Eight fifty.
Eight hundred fifty. इधर का टोटल ले लो, क्या हो गया
Eight one five.
Eight one double five zero.
Eight one
Double five eight four
double five zero. यहाँ पे एटी फोर थाउजेंड है, यहाँ पे एटी वन, मतलब अभी भी अपने पास पैसा तो है तीन हजार तीन सौ,
thirty three. हाँ
तीन हजार तीन सौ। इधर से हम आ गए इधर तीन हजार तीन सौ। अब जो ट्विस्ट है वो यहीं पे चालू होने वाला है। चलिए इसका टोटल ले लो, इसका टोटल ले लो, इसका टोटल लो
हाँ sixty five eight hundred.
Sixty five thousand
Eight hundred.
Eight hundred. Payment का टोटल लो
Eight zero Eighty thousand hundred.
eighty thousand One hundred. अब देखो यहाँ पे हुआ क्या, माइनस में चल रहा है, उसे हम कहते हैं ओवरड्राफ्ट, मतलब पैसा ही नहीं है। तो इन्होंने एक एडजस्टमेंट दिया था कि अगर आपको लग रहा है कि पैसे की जरूरत है, prepare monthly cash budget for the 6 month April September, assuming a suitable figure for loan और ओवरड्राफ्ट व्हेनेवर रिक्वायर्ड। तो अब मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मुझे लोन लेना पड़ेगा, या तो loan and overdraft one and the same. तो 65,000 ही है मेरे पास, बट पैसा जा रहा है 80,000, तो कितना कम पड़ रहा है मुझे? 80,100 में 65,800 माइनस कर दो,
One four three, uh, fourteen three hundred.
14,300
Three hundred.
कम पड़ रहा है मुझे, तो मैं इतने का क्या ले लूंगा, लोन ले लूंगा। ठीक है, तो मैं लोन लूंगा मतलब पैसा आएगा ना, इसे मैं लिखता हूं लोन स्लैश ओवरड्राफ्ट।
अगस्त में लोगे ना आप?
यस, कौन से महीने में लूंगा मैं? अगस्त में। कितना? 14,300। तो अब इसका टोटल क्या बन जाएगा? अब इसका टोटल बन जाएगा 80,100, देख लो करके। अब इसका टोटल बन जाएगा आपको 80,100 minus 80,100, it will be nil. समझा? उसने एक्स्ट्रा बैलेंस लेने की बात नहीं किया है। अगर वो बोलता है कि कम से कम 10,000 बैलेंस भी चाहिए, तो हम लोन 14,000 का नहीं लेते, हम कितने का लोन लेते और 10,000 ऐड कर देते, 24,300 का लेते, तो अपना बैलेंस 10,000 आ जाता। बात समझा? ठीक है। अब यहाँ नील, तो यहाँ पे तो नील हो जाएगा। अब इसका टोटल करेंगे, 32,500 ही आ रहा है, इसका टोटल ले लेते हैं।
वो दो हजार के नीचे क्या है?
यहाँ पे 2,500, ये 1,500, हाँ
पंद्रह सौ। Forty thousand five eighty.
40,580। मुझे एक्सपेंस 4580 का हो रहा है, बट पैसा मेरे पास 32,500 ही है, तो कितने का डिफरेंस आ रहा है?
वो थ्री हंड्रेड है ना?
फोर्टी कितने है वो?
32, ये 580, 32,500 माइनस कर दो,
आठ हजार आठ हजार।
8,080 का मैं लोन ले लूंगा, तो फिर मेरा बैलेंस नील हो जाएगा यहाँ पे।
बार बार लोन ले सकते हैं?
हाँ जी, उसने बोला है ना लेने के लिए, ये बैंक का ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी बोलते हैं इसे, करंट अकाउंट होल्डर को मिलता है। तो ये आपका टोटल आएगा 40,580, ये हो जाएगा नील। समझा क्या? थोड़ा सा अपग्रेड हुआ ये लेवल, बाकी सब तो नॉर्मल था ही, कुछ नया पॉइंट नहीं है, खाली एक्सपेंसेस बढ़ गए अभी, और ये आपके एक्सपेंसेस क्लियर हो गए। क्लियर है यहाँ तक?
हाँ, मैं क्या बोल रही हूँ, अगर एडजस्टमेंट हम लोग को कोई कोई नहीं समझ रहा है एग्जाम में, तो बाकी का पोस्टिंग करके आएंगे तो मार्क्स।
बोलिए। हाँ जी, हाँ जी, पोस्टिंग तो करके आएंगे तो मार्क्स मिलेगा आपको। ठीक है क्या? तो आज के लिए इतना ही करते हैं, नेक्स्ट लेक्चर कंटिन्यू करेंगे। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया रहेगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching the video.